गाइस आज हम देखने वाले हैं Laravel Livewire के ट्यूटोरियल का पार्ट 5, जिसमें आज हम बात करेंगे कंपोनेंट्स के बारे में। कंपोनेंट्स के बारे में मैंने ऑलरेडी ट्यूटोरियल्स बनाते आ रहा हूँ, पर उसमें यह है कि आपको डीपली नहीं बताया गया जितना डीपली बताना चाहिए कि कंपोनेंट्स किस किस तरीके से क्रिएट किए जा सकते हैं, मतलब क्या वे रहना चाहिए, कैसे हम व्यू पर लोड करा सकते हैं और वे से, ठीक है। तो वो हमें आज देखेंगे। तो ये ज़रूरी है कि आप हमारे पिछले जो ट्यूटोरियल है 3 वाला वो ज़रूर देख लें। मैं 3 ही क्यों बोल रहा हूँ, 4 क्यों नहीं, क्योंकि 3 में मैंने आपको बेसिकली डीपली बताया है थोड़ा बहुत कंपोनेंट्स के बारे में, पर आज हम डीपली जान लेंगे, ठीक है। तो पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा कंपोनेंट्स एंड then वे देखेंगे कि हम क्या क्या वे रहते हैं क्रिएट करने के लिए कंपोनेंट को। बेसिकली दो वे होते हैं जो कि मैं आपको बताऊंगा, and then load and run करेंगे उन दोनों वेज को, कंपोनेंट्स के को, ठीक है। तो सबसे पहले कंपोनेंट्स बात करूं तो कंपोनेंट्स एक वो तरीका है कि आप एक बार कंपोनेंट क्रिएट कर दो एंड then आप उसे अपनी वेबसाइट में हजार बार यूज कर सकते हैं सेम थिंग को, ठीक है। लाइक मान के चलिए आपकी वेबसाइट का कोई हेडर है, फूटर है, साइड बार है, तो वो क्या है बेसिकली आप एक बार क्रिएट करते हैं एंड then आप कितने भी पेजेस में उन्हें इंक्लूड कर सकते हैं एंड then use कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली कंपोनेंट्स होता है, एक पीस ऑफ कोड जिसे आप अगेन एंड अगेन यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो how many ways to create component, तो हम दोनों वे देखेंगे। चलिए हम पहला वे देखते हैं यहाँ पे। तो मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। अभी मेरा कोई कंपोनेंट नहीं बना है मेरे इस प्रोजेक्ट में, ये बिल्कुल न्यू प्रोजेक्ट है जिसमें मैंने कंपोजर इंस्टॉल किया हुआ है Livewire का, एंड then यहाँ पर जो है इस ब्लेड फाइल में यूज किए हुए हैं इनकी स्क्रिप्ट्स एंड स्टाइल्स, ठीक है। तो यहाँ पर अभी देखिए मैं यहाँ पर ऐप के अंदर जाऊँ, HTTP के अंदर जाऊँ, तो मेरा कोई भी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है Livewire का पैकेज, क्योंकि मैंने यहाँ पर कोई कंपोनेंट बनाया नहीं है। तो मैं यहाँ पर कंपोनेंट बनाने के लिए टाइप करता हूँ php artisan make colon। ये मेरा पहला भी है जो कि बेसिकली हम क्रिएट कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे लाइक मान के चलिए फर्स्ट कंपोनेंट, ठीक है, या मैं ये ले लेता हूँ हेडर कंपोनेंट, ठीक है। तो मैंने हेडर डाल दिया है एंड then देख सकते हैं यहाँ पे क्लास क्रिएट हो चुकी है एंड then view create हो चुका है। ये हमारा पहला वे है। तो पहला वे देखिए यहाँ पर नो कर दीजिए, अभी हम कहीं नहीं डाल रहे हैं, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे देखिए जो पहला व्यू, पहला कंपोनेंट लोड हुआ है, मतलब क्रिएट हुआ है, तो उसके PHP file ये रही है, आपको दिख रही है, रेंडर कर रहा है ये यहाँ पर सिंपल, ठीक है। एंड then guys यहाँ पर अगर आप इसका व्यू देखें और व्यू मिलेगा आपको रिसोर्सेज के अंदर, व्यूज के अंदर Livewire नाम का फोल्डर है और उसके अंदर आपको header.blade.php file मिल गई, ठीक है। तो मैं इसे फाइल को यहाँ पर यूज करके दिखाने वाला हूँ कि इस फाइल को आप यहाँ पे कैसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। इस header.blade.php file को आप यहाँ पे welcome वाली फाइल में कैसे लोड करा सकते हैं, ठीक है। और दूसरा भी जो हम क्रिएट करेंगे कंपोनेंट्स उसको भी हम लोड कराएंगे सिंपल। तो यहाँ पर मैं क्या टाइप करूंगा, लाइक मैं यहाँ पे डाल देता हूँ h1 header, component, ठीक है। मैं सिंपल लोड कराऊंगा और कुछ नहीं है। एंड then यहाँ पर मैं लोड कराने के लिए क्या लिखूंगा, देखिए बेसिकली दो वे होते हैं, आपको मैंने दोनों वे ऑलरेडी बता रखे हैं मेरे सेकंड ट्यूटोरियल में, जो कि आप चेकआउट कर लीजिएगा। बेसिकली हम यहाँ पर देखने वाले हैं अपना बेस्ट वे, तो हम यहाँ पे टाइप कर रहे होते हैं livewire tag and then colon और आपकी जो फाइल का नेम है हेडर, ठीक है। और मैंने यहाँ पर क्लोज कर दिया। एंड then मैं यहाँ पे जो है अपने रिफ्रेश करूँगा और यहाँ पे रिफ्रेश करते ही देख सकते हैं हेडर कंपोनेंट कॉल हो चुका है। तो ये था हमारा पहला वे कि कैसे हम यहाँ पर कंपोनेंट क्रिएट कर रहे होते हैं बेसिकली इस कमांड के द्वारा। एंड then दूसरी कमांड हम देखेंगे और ये कैसे हमने लोड कराया है, ये बेसिकली हमने देख लिया, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं बनाऊंगा फूटर कंट्रोलर, ठीक है। तो सॉरी कंट्रोलर नहीं, कंपोनेंट। तो क्लियर करता हूँ स्क्रीन। अब जो दूसरा वे है, मैं दूसरे वे के हिसाब से क्रिएट करने वाला हूँ यहाँ पे कंपोनेंट। तो उसके लिए मैं टाइप करूंगा php artisan make colon livewire। अब आप बोलोगे सेम तो है, सेम नहीं है, थोड़ा अलग है, मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर यहाँ तक आने के बाद आपको थोड़ा और कष्ट सहना होगा। जैसे इनलाइन देखी होगी, इनलाइन CSS देखी है आपने कभी? इनलाइन का मतलब होता है एक ही लाइन में, मतलब इनलाइन मतलब उसी टैग के अंदर, ठीक है। जैसे आप h1 के अंदर कोई भी इनलाइन CSS लिख देते हैं लाइक स्टाइल एट्रीब्यूट यूज करके, सेम ऐसे ही यहाँ पर अगर आप हाइफन हाइफन इनलाइन लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, पहले क्या हो रहा था, दो क्लासेस, दो फाइल्स बन रही थी, एक बन रही थी आपकी क्लास फाइल, एक बन रही थी आपकी ब्लेड फाइल, ठीक है। पर इस कंडीशन में क्या होने वाला है, आपकी जो क्लास फाइल होगी, लाइक मैं आपको थोड़ा ओवरव्यू करा दूं। देखिए पहले ही क्या हो रहा था, यहाँ पे व्यू फाइल बन रही थी हेडर, देखिए देख सकते हैं यहाँ पे बन गई। अब यहाँ पर अगर देख पा रहे हैं तो यहाँ पे livewire के अंदर एक फाइल बनी है header.php। तो यहाँ पर ये क्या है, आपकी PHP file है जो कि बैकएंड का काम करेगी। अब जो हम ये वाली कमांड चलाने वाले हैं, इसकी हेल्प से क्या होने वाला है, इसी फाइल के अंदर आपका व्यू भी चलेगा, इसी फाइल के अंदर से आपका बैकएंड भी चलेगा, ठीक है। तो वो कैसे चलेगा वो देखते हैं। और देखिए जैसे ही मैं इस कमांड को रन करूंगा तो मेरे यहाँ पर जो है व्यू बनेगा नहीं, यहाँ पर हेडर व्यू ही रहने वाला है, ठीक है। तो मैं एंटर करता हूँ तो कंपोनेंट क्रिएटेड हो चुका है, देख सकते हैं एक ही क्लास बनी है ऐप HTTP livewire के अंदर footer.php। पहले क्या हो रहा था, यहाँ पे एक और बन रही थी ऐप स्लैश करके, ठीक है। तो अब यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक ही फाइल है header.php and then यहाँ पर जाऊंगा तो यहाँ पर footer.php बन चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर तो देखिए बन चुकी है और यहाँ पे देखेंगे रेंडर के अंदर आपको कुछ कोड नजर आ रहा है, ठीक है। कोड नजर आ रहा है, रेंडर करवा रहा है ये बेसिकली ब्लेड को, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से फाइल पास, मतलब यहाँ पे वेरिएबल बनाए एंड then यहाँ से जो है आपकी जितना भी आप यहाँ पे HTML लिखोगे वो आपके जो है यहाँ पर लोड होगी, ठीक है। अब आप बोलोगे कि यहाँ पर मैं कैसे लोड करा सकता हूँ, ठीक है, मतलब welcome वाली फाइल में लाइक मैंने हेडर तो सीधे सिंपल जो है यहाँ पर लिखा था और मैंने यहाँ पर इसके द्वारा इंक्लूड कर दिया और मेरा काम बन गया, ठीक है। अब मान के चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मेरा, इसको हटा देता हूँ और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ h1 footer component, ठीक है गाइस, और ये मैंने क्लोज भी कर दिया कंपोनेंट, ठीक है। अब आप बोलोगे कि यहाँ पर हमें लोड करा के दिखाओ, ठीक है, तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, livewire कॉलन और मैं यहाँ पे लिखूंगा फूटर। सिंपल है और कुछ नहीं करना, आपको लग रहा होगा खिचड़ी पकानी है। देखिए सिंपल आपका फूटर भी कॉल हो चुका है, ठीक है। तो पहला जो वे था उसमें क्या था, हमारा जो है header.blade.php file अलग बन रही थी, उसमें हमें व्यू अलग दिखाना पड़ रहा था, पर हमने दूसरी कमांड इनलाइन वाली यूज की तो उसने बैक एंड और फ्रंट एंड को दोनों को मिला दिया, मतलब blade file and then back end PHP file दोनों को इंक्लूड कर दिया एंड then हम यहाँ पे रेंडर कर भी पा रहे हैं, ठीक है। तो ये थे दो वेज जो कि हमने देखी और हमने लास्ट वाला पॉइंट कवर कर लिया है, load and run component views, ठीक है। एंड then next जो लेक्चर होने वाला है how to share data in components, ठीक है, मतलब कंपोनेंट्स में शेयर कैसे करें डेटा को, वो काफी अच्छा ट्यूटोरियल है, तो नेक्स्ट ट्यूटोरियल देखना ना भूलें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, सो thank you.